हेलो दोस्तों, ये है Tata Nexon XZ plus dual tone roof model. Nexon petrol और डीजल दो इंजन में आती है, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ। इसमें इकतीस वेरिएंट आते हैं, छह कलर का ऑप्शन मिलता है। nexon को क्रैश टेस्ट में फाइव स्टार रेटिंग मिली है। आप देख रहे हैं nexon XZ plus का 1.2 लीटर पेट्रोल वेरिएंट जो कि फ्लेम रेड कलर के साथ है। इसमें फीचर्स क्या है, प्राइस क्या है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम इसके फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हो इसका जो लुक है वो फ्लेम रेड कलर के साथ काफी अट्रैक्टिव लग रहा है। तो चलते हैं इसके फ्रंट की तरफ। तो यहाँ पर एक tata का बड़ा सा लोगो दिया गया है जो कि थ्री में और क्रोम फिनिश के साथ मिल जाता है। और यहाँ पर आपको ग्रिल मिल जाती है जो कि हाफ कवर है, जो कि आपको मिल जाती है पियानो ब्लैक फिनिश में। नीचे की साइड आपको मिल जाती है क्रोम की स्ट्रिप। और यहाँ से आप इसकी हेडलाइट सेक्शन को देख सकते हो। इसमें आपको प्रोजेक्टर एलईडी लाइट मिल जाती है और नीचे आपको मिल जाती है एलईडी डीआरएल। और यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है और इसके साइड में आपको जो है पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाती है। ओवरऑल इसका जो लुक है वो काफ़ी प्यारा लग रहा है। और यहाँ पर आपको फॉग लैम्प मिल जाती है हेलोजन के साथ। और ये है इसका फ्रंट बम्पर का नीचे वाला हिस्सा जो कि काफ़ी खूबसूरत दिया गया है। इसकी जो रेडिएटर ग्रिल है वो भी काफ़ी डुअल टोन कलर में मिल जाती है, मैट ब्लैक और सिल्वर फिनिश के साथ। अब चलते हैं इसके ऊपर की साइड में। तो यहाँ से आप इसके कट्स को देख सकते हो। यहाँ पर आपको दो वाइपर मिल जाते हैं।
अब बात करें इसके इंजन और पावर की, तो इसमें दिया है 1.2 लीटर रिवोट्रॉन टर्बोचार्ज 1199 सीसी का
12 valve 3 cylinder DOHC MPFI BS6 engine जो देता है 118.3 bhp की पावर 5500 आरपीएम पर और 170 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है 1750 से 4000 आरपीएम पर। इसमें दिया है six speed manual transmission gear box. इसकी माइलेज की बात करें तो कंपनी इसका माइलेज क्लेम करती है लोकल में 17 kmpl का और हाईवे पर 20 kmpl का माइलेज क्लेम करती है। इसके साइड प्रोफाइल की बात करें तो इसके फ्रंट में दी गई है डिस्क ब्रेक और रियर में आपको मिल जाती है ड्रम ब्रेक। और इसका जो टायर साइज है वो आपको मिलता है दो सौ पंद्रह बाई साठ आर सिक्सटीन का। इसमें 16 इंच के एलॉय व्हील मिल जाते हैं, ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। और इसके फ्रंट में आपको मिल जाते हैं independent lower wishbone MacPherson strut with coil spring type के सस्पेंशन। और इसके बॉडी पैनल पर आपको मिल जाती है रबड़ की स्ट्रिप जो कि शानदार लुक देती है। और यहाँ पर आपको मिल जाते हैं इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल साइड मिरर जो कि पियानो ब्लैक फिनिश के साथ दिए गए हैं। इसके ऊपर ही आपको जो है एलईडी का इंडिकेटर मिल जाता है, जो कि इंडिकेटर आपको फेंडर के ऊपर नहीं मिलता है। और यहाँ पर आपको एक स्ट्रिप मिल जाती है सिल्वर फिनिश के साथ जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक दे रही है। और यहाँ पर आपको डोर हैंडल मिल जाते हैं बॉडी कलर के साथ। और इसका जो बी पिलर है वो आपको ब्लैक कलर का मिलता है। और इसके ऊपर आपको रूफ रेल मिल जाती है जो कि सिल्वर फिनिश के साथ दी गई है। और यहाँ पर आपको एक रूफ भी मिल जाती है जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं।
और इसके नीचे की साइड में देखोगे तो यहाँ पर आपको डोर साइड क्लैडिंग देखने को मिल जाती है और नीचे की साइड में भी आपको जो है 209 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है, जो कि एक एसयूवी के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल रहती है। इसके रियर में भी आपको जो है 16 इंचेस के एलॉय व्हील मिल जाते हैं tata की ब्रांडिंग के साथ और ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं और semi independent close profile twist beam with coil spring and shock absorber type के सस्पेंशन मिलते हैं। और इसका जो सी पिलर है वो आपको जो है ब्लैक मैट फिनिश के साथ मिलता है। इसकी जो डिजाइन है वो कॉर्नर साइड की वो भी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है। और जैसा कि इसके रियर से भी आप इसके व्यू को देख सकते हो जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव यहाँ भी आपको डिजाइन देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको tata का लोगो मिल जाता है जो कि थ्री में क्रोम फिनिश के साथ है। और यहाँ पर आपको नीचे की साइड में बैक camera मिल जाता है और यहाँ से आप इसके जो है वाइपर को देख सकते हो। और यहाँ पर आपको जो है सिल्वर फिनिश और नीचे की साइड में आपको ब्लैक पियानो फिनिश देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको nexon का थ्री में लोगो देखने को मिल जाता है जो कि सेपरेट है। और ये है इसकी टेल लाइट जो कि आपको स्प्लिट में देखने को मिलती है। बीच की जो यूनिट है वो आपको एलईडी में और ऊपर की साइड में और नीचे की साइड में आपको जो है हेलोजन बल्ब की यूनिट देखने को मिल जाती है। इसका जो इंडिकेटर है वो आपको बल्ब में देखने को मिल जाता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके नीचे की साइड में चलें तो यहाँ पर इसके बम्पर के दोनों साइड में आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको पार्किंग सेंसर भी मिल जाते हैं। और इसके ऊपर की साइड में आपको जो है और सिल्वर और ब्लैक कलर की थीम देखने को मिल जाती है। ऊपर की साइड में आपको एक एंटीना मिल जाता है और यहाँ पर आपको spoiler with high mount stop lamp मिल जाती है, जैसा कि इसके रियर वाले मिरर के ऊपर देखने को मिल जाती है। अब दोस्तों मैं आपको इसके बूट स्पेस को ओपन करके दिखा देता हूँ। तो इसका जो बूट स्पेस है दोस्तों वो आपको मिल जाता है 350 लीटर का, जो कि काफ़ी बड़ा है। आप इसकी सीट को होल्ड करके रियर वाली को भी और ज़्यादा इसके बूट स्पेस को बढ़ा सकते हो। यहाँ से आप इसकी ट्रे को देख सकते हो जो कि काफ़ी बड़ी दी गई है। और नीचे की साइड में आपको जो है स्टेपनी भी देखने को मिल जाती है, जैसा कि दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 44 लीटर की यहाँ पर दी गई है और यहाँ से आप इसके रियर के व्यू को देख सकते हो। तो अब बात कर लेते हैं इसकी सेकंड रो के बारे में। तो tata nexon की जो सबसे अच्छी खासियत है वो इसकी विंडो को लेकर है। इसकी जो विंडो है वो 90 एंगल पर ओपन होती हैं, जिससे आपको बैठने में और उतरने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आप बहुत ही कंफर्ट वाले तरीके से यहाँ पर बैठ सकते हैं और उतर सकते हैं। और यहाँ पर आपको क्रोम की फिनिश और ब्लैक पियानो फिनिश और डुअल टोन का कलर देखने को मिल जाता है। और नीचे की साइड में आपको जो है स्पीकर का ऑप्शन दिया है और यहाँ पर आपको सामान रखने के लिए भी थोड़ा सा स्पेस देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर ऊपर की साइड में आपको जो है मैट ब्लैक फिनिश मिल जाती है। और यहाँ से आप इसकी सीट को देख सकते हो, जो कि इसमें काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की सीट दी गई है। और बीच की साइड में आपको जो है आर्म रेस्ट भी मिल जाता है। और यहाँ से आप इसके केबिन को देख सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्पेसियस है। और पीछे वाले पैसेंजर के लिए भी यहाँ पर आपको एसी का वेंट देखने को मिल जाता है, जो कि आप इसको रियर की साइड में से भी एडजस्ट कर सकते हैं। और इसका जो केबिन है वो काफ़ी बड़ा दिया गया है। अब बात कर लेते हैं इसके फ्रंट वाले डोर की तो यहाँ भी आपको जो है डुअल टोन कलर का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको जो है चारों पावर विंडो का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पर आपको जो है डोर हैंडल मिल जाता है और यहाँ पर आपको ब्लैक पियानो फिनिश मिल जाती है। और नीचे की साइड में आपको जो है स्पीकर का ऑप्शन और यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्पेस सामान रखने के लिए देखने को मिल जाता है दोस्तों। और यहाँ पर आपको साइड मिरर का कंट्रोल मिल जाता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ से आप इसकी सीट को देख सकते हैं। इसकी सीट के ऊपर की साइड में आपको हेडरेस्ट भी मिल जाते हैं, काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का। इनकी सीट में जो है मटेरियल यूज किया गया है। इसकी जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट दी गई है। और यहाँ पर आपको जो है एडजस्ट करने के लिए सीट को जो है हैंडल मिल जाता है। और यहाँ पर आपको मैनुअल भी दिया गया है। और यहाँ पर आपको जो है क्लच, एक्सीलेटर और ब्रेक का ऑप्शन और यहाँ पर आपको बोनट को ओपन करने के लिए भी हुक दिया गया है। और यहाँ से आप इसके जो है डैशबोर्ड को देख सकते हो, जो कि डुअल टोन कलर में दिया गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी का यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। और इसकी स्टीयरिंग के ऊपर आपको tata की ब्रांडिंग और यहाँ पर आपको कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं इसकी स्टीयरिंग के ऊपर, जैसा कि यहाँ से आप दोस्तों देख सकते हैं। और इसकी जो स्टीयरिंग के ऊपर आपको जो है लेदर की कवरिंग देखने को मिल जाती है, जैसा कि इसकी जो स्टीयरिंग का जो कवर है वो भी आपको काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का देखने को यहाँ पर आपको मिल जाता है दोस्तों। और यहाँ पर आपको मिल जाते हैं लाइट के और इंडिकेटर के कंट्रोल, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके राइट लेफ्ट हैंड साइड में आपको मिल जाते हैं और वाइपर के कंट्रोल, जैसा कि यहाँ से आप इसके वाइपर को कंट्रोल कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको पुश स्टार्ट का बटन देखने को मिल जाता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको जो है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, जो कि फुली डिजिटल टाइप का दिया गया है, जिसके अंदर आपको जो है बहुत सारी इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर आपको main headlight, indication light, engine malfunction और किलोमीटर की रीडिंग, किलोमीटर पर आवर की स्पीड की रीडिंग, और यहाँ पर आपको जो है किलोमीटर की ट्रिप, और यहाँ पर आपको वार्निंग इंडिकेशन, फ्यूल रीडिंग, और यहाँ पर आपको टायर के प्रेशर की रीडिंग भी देखने को और क्लॉक की रीडिंग, और यहाँ पर आपको सिटी मोड, हाईवे मोड और स्पोर्ट्स मोड, सारे मोड की इंडिकेशन लाइट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती हैं। और ऊपर की साइड में कॉर्नर में आपको जो है आरपीएम की रीडिंग और बहुत सारी इंडिकेशन लाइट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती हैं, जैसा कि दोस्तों यहाँ से आप इसके मीटर कंसोल में देख सकते हैं। और यहाँ से आप इसके डैशबोर्ड के ऊपर की तरफ देख सकते हो, इसमें आपको जो है हरमन का म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है डिस्प्ले के साथ में, जो कि काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का दिया गया है। यहाँ पर आपको एसी के बैंड और बीच में आपको जो है हैजार्ड का स्विच देखने को मिल जाता है। और नीचे भी आपको थोड़े से कंट्रोल और यहाँ पर आपको एसी के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं, जो कि ब्लैक पियानो फिनिश के कॉम्बिनेशन में दिए गए हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी के लग रहे हैं। और यहाँ पर आपको जो है six speed manual gear transmission का सेटअप देखने को मिल जाता है। और इसके नीचे की साइड में आपको जो है क्रोम की फिनिश और ब्लैक पियानो फिनिश देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी प्रीमियम लग रही है। और यहाँ पर आपको मोड के लिए एक जो है कंट्रोल मिल जाता है, यहाँ से आप जो है सिटी मोड, इको मोड और स्पोर्ट्स मोड में चला सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। और यहाँ पर आपको एक शटर जैसा थोड़ा सा स्पेस देखने को मिल जाता है। अगर आप इसको ऊपर की तरफ स्लाइड करोगे तो यहाँ पर आप जो है थोड़ा बहुत सामान इसमें रख सकते हैं। और यहाँ पर आपको जो है हेडरेस्ट भी मिल जाता है।
जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी का है। और इसके ऊपर आपको जो है ब्लैक लेदर की फिनिश मिल जाती है और यहाँ से आपकी जो है सीट को भी देख सकते हो। अब दोस्तों इसके ग्लव बॉक्स की बात करें, इसका जो ग्लव बॉक्स है वो काफ़ी ज़्यादा शानदार दिया गया है, जो आपको इस सेगमेंट की किसी भी गाड़ी में नहीं मिलता है। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसके ग्लव बॉक्स को यूज कर सकते हो। यहाँ पर आपको कप होल्डर भी मिल जाते हैं और अंदर की साइड में आपको एलईडी की लाइट और यहाँ पर आपको एसी की कूलिंग भी इसके अंदर मिल जाती है। आप इसमें कोई भी सामान रख सकते हैं जो आपका सामान ठंडा रहेगा दोस्तों। और ऊपर की साइड में आपको रूफ मिल जाती है और यहाँ पर आपको जो है कंट्रोल भी देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको जो है हैंडल मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको जो है और यहाँ पर आपको जो है सनलाइट प्रोटेक्टर देखने को मिल जाते हैं, जिसके ऊपर की साइड में आपको जो है साइड मिरर भी मिल जाता है। और यहाँ पर आपको एलईडी की लाइट और यहाँ पर आपको जो है और रूफ के जो है कंट्रोल मिल जाते हैं। इसकी रूफ को आप यहीं से कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पर आपको एलईडी की लाइट देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा विजिबिलिटी के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा अच्छी दी गई है। और यहाँ से आप इसके डैशबोर्ड को देख सकते हो, जो कि ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा शानदार है। तो इसमें आपको मिलती है कुछ इस टाइप की चाबी, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। यहीं से आप इसको जो है लॉक अनलॉक, मेन हेडलाइट और इसके बूट स्पेस को लॉक अनलॉक कर सकते हो।
तो।
बात करें इसके प्राइस की तो Tata Nexon XZ plus 1.2 litre petrol turbocharge roof वाले वेरिएंट की एक्स शोरूम कीमत है दस लाख सत्तानवे हज़ार चार सौ रुपये। इसकी ऑन रोड कीमत है बारह लाख तेईस हज़ार दो सौ पिचासी रुपये। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है TC Motors Noapara Chinar Park Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप कोलकाता या आसपास से हैं तो इस शोरूम पर विजिट कर सकते हैं और आप इसकी टेस्ट ड्राइव भी बुक कर सकते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं ऐसे ही नई नई वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।